जय हिंद दोस्तों, Nikhil Stock Academy में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों हम आज electrical vehicle and drone sector से रिलेटेड एक बिजनेस मॉडल के बारे में डिस्कस करेंगे। बिजनेस मॉडल का नाम है रतन इंटर, इंडिया एंटरप्राइजेज। वो एक मेजर रेजिस्टेंस से ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट के बाद में अगर पुल बैक पैटर्न आता है तो वहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। उसको लगभग दो ढाई साल से एक रेजिस्टेंस ले रहा था, उसको ब्रेकआउट होने के बाद में पुल बैक पैटर्न आने की संभावना हो सकती है। तो वहाँ पर उसको कहाँ पर बाइंग करनी चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए किस उसका व्यू क्या होना चाहिए, डिटेल से उसके बिजनेस मॉडल, Fundamental और टेक्निकल चार्ट के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं कि कौन से उसके इंपॉर्टेंट लेवल है। तो दोस्तों चलते हैं सबसे पहले अपन चार्ट पे। उससे पहले टाटा टेक्नोलॉजी, क्लीन साइंस और Mutual fund जो मतलब स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करते, क्वांट मिड कैप एक Mutual fund है उसके बारे में डिस्कस किया है, फाइन ऑर्गेनिक के बारे में डिस्कस किया। आप स्टॉक में पहले से इन्वेस्ट हो, फ्रेश बाइंग करना चाहते हो, एक्युमुलेट करना चाहते हो तो इन वीडियो को देख के डिसाइड कर सकते हो कि कब और किस तरह से बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी चाहिए। अब चलते हैं दोस्तों टेक्निकल चार्ट पे। ये देखिए रतन इंडिया एंटरप्राइजेज का वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट है। अगर चार्ट की बात की जाए तो देखिए इसमें ये एक कंसोलिडेट फेज था, मार्केट में लिस्टेड तो पहले हुआ था, लगभग मतलब अगस्त 2012 में मार्केट में लिस्टेड हुआ और फिर बाद में इसमें ये देख सकते हो कि एक रेजिस्टेंस ले रखा था, यहाँ पे इसको एक रेजिस्टेंस ले रखा था। इस रेजिस्टेंस को इसने ब्रेकआउट करने के बाद में एक अच्छी रैली दी। ये रैली आई थी कोविड के बाद की बात है शायद। ये देखिए रैली आई थी अप्रैल 21 में। अप्रैल 21 में नौ रुपये का स्टॉक था और वो 70 के लगभग गया। 70 पे पर बाद में एक रेजिस्टेंस वापस लेने लग गया और रेजिस्टेंस को मतलब एक इस तरह से एक रेक्टेंगल टाइप का पैटर्न बना, रेक्टेंगल टाइप पैटर्न को इसको ब्रेकआउट कर दिया। अब ब्रेकआउट के बाद में अगर यहाँ पर पुल बैक पैटर्न टाइप का आता है तो यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। डिटेल से इसका थोड़ा सी और चार्ट को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए अगर एक दूसरा होता है कि यहाँ पर देखो कोई भी सेलिंग टीआरसीपी, जैसे बाइंग टीआरसीपी, सेलिंग टीआरसीपी किस तरह से बनते हैं अपने को पता होना चाहिए। कैसे कि यहाँ एक मेजर सपोर्ट था तो सपोर्ट पर वापस आके यहाँ पर एक हैमर Candlestick Pattern बना, बाइंग टीआरसीपी, तो वहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी बनी। यहाँ से रैली दी तो यहाँ पर पता चल गया था एक सेलिंग टीआरसीपी बन गया था, तो ये पता चल गया था कि नीचे की तरफ ये स्टॉक आ सकता है, तो इसको अपन बोलते हैं सेलिंग टीआरसीपी। फिर बाद में देखिए यहाँ से ये कंसोलिडेट था, कंसोलिडेट को इसको ब्रेकआउट कर दिया। ब्रेकआउट के बाद में अभी पुल बैक पैटर्न आया नहीं है। मेजर रेजिस्टेंस को one time, two time, three time, four time इसने ब्रेकआउट किया, तो हो सकता है कि वापस एक बार इस लेवल पे नहीं आए। अब दूसरा दोस्तों एक ट्रेड लाइन को भी रिस्पेक्ट कर रहा है। इससे पहले अपन देखते हैं कि इसमें एक बहुत इसका थोड़ा सी बिजनेस मॉडल देख लेते हैं किस तरह का ये बिजनेस मॉडल है। देखिए रतन इंडिया एंटरप्राइजेज है जो एक किस तरह के बिजनेस को मतलब कि RattanIndia enterprises companies take focus in new age business including e commerce से रिलेटेड, इलेक्ट्रिकल व्हीकल से रिलेटेड और ड्रोन से सेक्टर से रिलेटेड। मतलब कि ये इस तरह के बिजनेस को सपोर्ट करता है, उसको फोकस करता है, उसको टेक्नोलॉजी को अडेप्ट कर रहा है।
अब इसके देखिए साइट पे जाके भी आप देख सकते हो, साइट पे इसका ये रतन इंडिया एंटरप्राइजेस की विजिट साइट है, जिसमें आप देख सकते हो कि इसमें चार्ट में ड्रोन ये दिख रहा है, उड़ रहा है ड्रोन, तो लीडिंग इन एंटरप्राइजेज ड्रोन, और फिर ये देख सकते हो आप इसमें, और इसमें बिजनेस में अलग अलग तरह के है, इसको कौन कौन से इसके ब्रांड की मतलब के कोक्यूम्बल, इसमें देखिए कौन कौन से इसके ब्रांड पार्टनर है, आप देख सकते हो ले, लेविस है, बाद में रिबोक है, लिवाइस है, बाटा है, ये एम एक्स है, फास्ट ट्रैक है, सेल, से, सेलो है, ये देखो इस तरह के पूमा है, ये इनको मतलब एडिडास है, इन सेक्टर को सबको मतलब सपोर्ट करता है, जो कि ब्रांड वाला है ये इनको देखिए कोकुम्बलस is partner with the eight six hundred top brand और currently operate in eight category including the मतलब कपड़ों के से रिलेटेड, शूज से सेक्टर से, और वायर एक्सेसरीज से रिलेटेड, ऑफलाइन प्रोडक्ट से रिलेटेड, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड, आइज वियर जो होते हैं, हैंड हैंडबैग से रिलेटेड, इनको सबको मतलब प्रोडक्ट को स्टॉक इनके पास रहता है और ये अपने इसको इस तरह के बिजनेस को ये सपोर्ट करते हैं। खुद बनाते नहीं है लेकिन इसको ये सपोर्ट करते हैं। किस तरह से इसका थोड़ा सी बिजनेस मॉडल और देखना पड़ेगा। अब इसमें देखिए ये और, और भी इसमें रिवोल्ट वाले में ये शायद इलेक्ट्रिकल व्हीकल से रिलेटेड है। फिर बाद में ये देख सकते हो नीरो ब्रांड में कौन सा है, इसमें ये जो कपड़े से रिलेटेड है, ये all owner sub subsidiary of Ratan Enterprises, house of brand across multiple fashion category include the every everyday fashion, ठीक है। तो इनको मतलब कि ये इनके ब्रांड को मतलब जो बड़े बड़े ब्रांड होते हैं उनको ये सप्लाई भी करते हैं प्रोडक्ट की बात करें तो। अब इसका थोड़ा सी देखिए इसका बिजनेस मॉडल आपने देखा कि इसका देखिए इलेक्ट्रिक फोकस से ई कॉमर्स से रिलेटेड, Electrice Vehicle होते हैं उनसे और ड्रोन होते हैं इनसे रिलेटेड बिजनेस मॉडल है। मार्केट कैप की बात करें तो eleven thousand six hundred eleven crore का मार्केट कैप है, करंट प्राइस की 84 है, बाद में स्टॉक पी है 27 है, हाई गैस का 94 गया, लो है 32 है, और इसके बाद में बारे में फेस वैल्यू कितनी है, 2 है, तो ये इसका फेस वैल्यू हो गया। अब बात करते हैं इसका क्वार्टरली रिजल्ट। क्वार्टरली रिजल्ट की बात किए तो देखिए सेल कितना, एक्सपेंडिचर कितना, नेट प्रॉफिट कितना है। तो सेल की बात करें तो सेल देखिए इसमें जून, सितंबर और दिसंबर, तो जून में सेल में कितना हुआ है, सेल इसका जून का हुआ है ट्वेल्व सिक्सटी एट है, बाद में सितंबर का थर्टीन नाइन्टी फोर है और फिर दिसंबर का है सिक्सटीन फिफ्टी फोर है। तो ये इस तरह से इसका सेल बढ़ी है। एक्सपेंडिचर की बात करें तो ट्वेल्व सिक्सटी सिक्स से बाद में थर्टीन नाइन्टी थ्री है, बाद में सिक्सटीन थर्टी है, तो इसका एक्सपेंडिचर इस तरह से बढ़ रहा है। अदर इनकम के सोर्स की बात करें तो अदर इनकम एक थोड़ा सी इसमें बढ़ा है। अदर इनकम की बात करें तो देखो वन सेवेंटी फोर था और फिर बाद में इसका टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन हो गया, तो इस तरह से इसका बढ़ा भी है। अब देखिए बैलेंस शीट, बैलेंस शीट की बात करें तो बैलेंस शीट में एक सेकंड, बैलेंस शीट में देखिए, बैलेंस शीट में इक्विटी कैपिटल कितना है इसका 276 है, बाद में रिजर्व इसकी 454 है और बोरोइंग कर्जा है 1271 इसका कर्जा है, बोरोइंग 1271 इसका कर्जा है, कर्जा तो है थोड़ा सी और बड़ा भी है। और फिर बाद में बात करते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। प्रमोटर के पास में होल्डिंग 74% है, एफ I के पास में 8% है, डी I के पास में 0.05% है, पब्लिक के पास में भी इसमें 18 मतलब 1670% के लगभग इसकी होल्डिंग है। तो अब चलते हैं वापस अपन इसका चार्ट पे। इसको चार्ट को ज़्यादा कोई चार्ट है नहीं इसका, तो अपन इसका देखिए यहाँ पे एक मेजर रेजिस्टेंस है, तो इस रेजिस्टेंस को ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट भी कर दिया है। ब्रेकआउट करने के बाद में इसमें देखिए और एक ट्रेड लाइन है जिसका ये रिस्पेक्ट कर रहा था। कौन सी ट्रेड लाइन है, अपन ट्रेड लाइन को इसको ड्रॉ कर लेते हैं एक बार। ये देखिए एक ट्रेड लाइन है जिसको बार बार सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पर सपोर्ट ले लिया, यहाँ पर सपोर्ट लिया। अब ब्रेकआउट तो हो गया, लेकिन पुल बैक पैटर्न आपको थोड़ा बहुत नीचे मिले तो वो बेस्ट होगा। हो सकता है नहीं ऊपर की तरफ इस तरह से अचानक थोड़ा जाए, लेकिन एक बार देखिए आरएसआई में भी डाइवर्जन दिखाई दे रहे हैं, तो मेरे हिसाब से बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी यहाँ पर। इस ट्रेड लाइन के पास में कहीं भी आ जाता है, ब्रेकआउट हो चुका है, लेकिन थोड़ा पुल बैक पैटर्न भी आना चाहिए, तब अपने को सेफ होता है। अब आए नहीं आए वो वेट करना पड़ेगा अपने को किस तरह से चार्ट में। कभी भी इस ट्रेड लाइन के पास में आके कोई बाइंग टीआरसीपी बन जाता है तो वो बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी दोस्तों। इसमें अपने को यहाँ पर एक रिस्क लिया जा सकता है। अब देखिए और इसको थोड़ा सी मैं आरएसआई देख लेते, यहाँ पर रुका था तो यहाँ पर देखिए Fibonacci Retracement अपन डिस्कस करते हैं। Fibonacci Retracement ये देखिए, ये Fibonacci Retracement की किस तरह से सपोर्ट रेजिस्टेंस है, 50% की रिट्रेसमेंट के लगभग आके सपोर्ट लिया था यहाँ से और वहीं से चला गया था ऊपर। तो कोई भी स्टॉक है आपको 50 वीकली या डेली टाइम फ्रेम में Fibonacci Retracement 61% इन पे अगर मिल जाता है तो वो सबसे बेस्ट होता है। अब बात करते हैं रिले जो आरएसआई है किस तरह से वो काम करती है। आरएसआई की बात करें तो ये है आरएसआई रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स बोलते हैं। अब इसका ये वीकली टाइम फ्रेम में मैं डेली टाइम फ्रेम कर लेता हूँ। देखिए मैं बोल रहा हूँ कि पुल बैक पैटर्न आना चाहिए थोड़ा सी, तो किस तरह से देखो आरएसआई में डाइवर्जन ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं और आरएसआई नीचे की तरफ आ रही है, तो इसको बोलते हैं नेगेटिव डाइवर्जन। तो हो सकता है कि ये थोड़ा बहुत इस लेवल पे आ जाए एक बार तो डेली टाइम फ्रेम में। तो देखो अपने को दो चीज़ ध्यान रखनी है, एक तो हमने वीकली टाइम फ्रेम में जो ट्रेड लाइन ड्रॉ की है वहाँ तक आना चाहिए, ठीक है। दूसरी अगर वही ज़्यादातर तो वही पॉसिबिलिटी है, फिर बाद में ये लेवल है, ये लेवल मतलब 60 के लगभग या 70 के लगभग आ जाता है, इस ट्रेड लाइन को रिस्पेक्ट भी कर सकता है। वापस मैं ड्रॉ, थोड़ा ड्रॉ कर देता हूँ लाइन, ये देखिए इस, इस ट्रेड लाइन के पास में भी आ सकता है। यहाँ पर आके कोई बाइंग टीआरसीपी दे तब जो यहाँ पर देखो रेजिस्टेंस होगा वो सपोर्ट का काम यहाँ पर कर सकता है। एक तो हमने वो देखा trade line weekly time frame में, दूसरी जो यहाँ से ब्रेकआउट किया तो ब्रेकआउट पुल बैक पैटर्न आएगा, यहीं पर ये रेजिस्टेंस जो ट्रेड लाइन है वो सपोर्ट ले सकती है। तो ये प्राइस लगभग 70 के लगभग है यहाँ पर, तो यहाँ पर आता है तो बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। एक दो साल का नजरिया हो तो इसमें अपन ज़्यादा लॉन्ग टर्म का तो अपन देखेंगे बाद में चार्ट किस तरह से होगा, लेकिन जिस तरह से देखिए ये ब्रेकआउट हुआ है तो ब्रेकआउट दे इसमें अप्रैल 21 में, लेकिन सात रुपये का था, 84 चला गया है। तो इसमें हो सकता है पॉसिबिलिटी जो हमने ट्रेड लाइन दी हो कि वहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। और फिर टारगेट इसका देखो कोई रेजिस्टेंस है नहीं यहाँ पर ऊपर, लेकिन वन वन हंड्रेड के लगभग एक बार जा सकता है। यहाँ पर 70 के लगभग मिलता है। फिर बाद में इसमें कोई डाइवर्जन दिखाई देंगे किस तरह से होगा वो उसको अपन समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से स्टॉक में रणनीति बना सकते हैं। बाइंग अपॉर्चुनिटी की बात की जाए तो इसका वीडियो को कंक्लूजन निकाले तो हमने इस तरह से अपन देख सकते हैं। इसमें जो लेवल हमने दिखाई दे रहे थे, जो लेवल है एक एक सेकंड, इस ट्रेड लाइन के पास में आके कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी बनता है तो इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी यहीं लेवल पर की जा सकती है। अदरवाइज इसमें एक बार यहाँ पर अपने को अवॉइड करना है क्योंकि आर एस में डाइवर्जन दिखाई दे तो हो सकता है थोड़ा बहुत नीचे आ जाए। ठीक, इस तरह से बिजनेस मॉडल को भी देख लिया, Fundamental और Technical Chart को। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों जिस तरह से फ्राइडे सैटरडे संडे को मैं लाइव आता हूँ, संडे को शाम को आठ से दस, जिससे कि हम बेसिक पैटर्न के बारे में जो तीसरी क्लास है उसमें पैटर्न के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे डबल बॉटम पैटर्न किस तरह से बना, ट्रिपल टॉप बॉटम, बाद में head and shoulder pattern, inverted head and shoulder pattern किस तरह से बनता है उसको समझने की कोशिश करते हैं। जिनको बिल्कुल नहीं पता वो जुड़ सकते हैं, जिनको पता है वो अवॉइड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से रणनीति बनाई जा सकती है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज से बनाया गया, किसी भी स्टॉक को बाय सेल करने से पहले अपने financial Adviser से जरूर सलाह मशवरा कर लीजिएगा, फिर डिसीजन लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।